हेलो गाईस माई नेम इस नेहा और वेलकम टू माच चानल एस्पिसल फैक्ट जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारी इस दुनिया में चार सो करोर से बिच जादा बड़्स की प्रजातिया मौदूद है इनने से कई बड़्स को तो आपने देखा होगा लेकिन आज के इस वी फैक्ट नमबर वन मंडारिं डग या देखने में बहुती सुन्दर लगती है इसमें लाल, पीला, ओरेंज, बैंगनी और सफेट बिविन प्रकाय के रंग होने के कारण या लोगों का ध्यान अपनी और आकशित करती है इसका वज़न साथ सो ग्राम होता है इस तरह का पच बढ़ की सिर्पर ताज जैसी एस सनरचना पाई जाती है या ताज बढ़ा ही अकर्सक होता है या पच्छी प्राय एस्या यूरूप और अफ्रीका महादीप में मिलता है या पच्छी धूप भी लेता है जिसे हम सभी सन बाथिंग कहते हैं या पच्छी चोच को जमीन पर रखर पंकों को फैला लेता है इसकी चोच करन काला होता है इसकी चोच लंबी और मिलती है जिससे या मित्ती के अंदर की कीरू को खा जाता है Fact No.3 Magnificent Trifle Bird या Paradise परिवार की एक सुन्दर प्रजाती है या देखने में बहुती सुन्दर लगती है इसकी गरदन पर इंद्र धनुस हरे रंकी मुपिट के जैसे एक गोल आकती होती है और उसकी पीट पर एक लंबी मकमली कारी टोपी होती है ये पच्छी अपनी उच्छ पाल भरी इसपाइली फेस और डांसिंग के लिए इस पच्छी को दुनिया के सबसे सुन्दर बर्ड की लिष्ट में भी सामिल किया गया है इसका कारण है उसके गरदन पर होने वाले इंद्र धनुस के पंक योच्छी दूप के क्योंने में आते हैं एक अलग ही रूप दे या राजहांस परिवार की सबसे ब्यापक और सबसे बड़ी प्रजाती है इस पच्छी की आखे मस्तिक से से भी बड़ी होती है या पच्छी उड़ने और तैरने दोनों में सच्छम होता है फ्लैमिंगो गुजरात का राज्य पच्छी है या मुख्य रूप से उष्ट पाया जाता है इस पच्छी की खासियत यह है कि या एक टांग पर करीब तीन से चार घंटे तक खड़े हो सकता है इस मुद्रा में या नेन में भी ले सकता है तो इस खुब्सूरत पच्छी के लिए एक लाइक तो बनता है टुको टुकौन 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 पच्छी की चोच लंबी और रंगीन होती है जिसकी वज़े से यह काफी मखेंगें इनकी लगभग 40 अलग अलग पचापिया पाई जाती है टुकौन पच्छी देखने में काफी आकरसक और सुंदर होते ही और उनकी चोच लगभग 24 इंच लंबी होती है यह पच्छी अमेरिका और दर्चिड अमेरिका के मौन लिवाती होते हैं यूकॉन पच्छों की कीमत लगभग तीन से छे लाख रुपए के बीच होती है यह पच्छी नीले रंका देखने में बहुत ही खुबसूरत होता है इसके सर पर पंखों की क्राउन जैसी सुन्दर संवर्चना होती है जिसे यह पच्छी लोगों का मन मोह लेता है और यह कबूतर के सबसे सुन्दर सदस्यों में से एक माना जाता है इसका आहार मुख्य रूप से फल और बीच है इस पच्छी की लगातार घटी संख्या के कारण इसे रिट डाटा बुक पे सामिल किया गया है थैंक्स पर वाचिंग वीडियो और आप लोगों को मेरे फैक्ट कैसे लगे यह आप कमेंट सक्षन में कमेंट करके जरूर बताएगा थैंक्यू